श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sampurn Dharmik यूट्यूब चैनल में। शास्त्रों में अक्षय तृतीया को स्वयं सिद्ध मुहूर्त माना गया है। अक्षय तृतीया के दिन मांगलिक कार्य जैसे विवाह, गृह प्रवेश, व्यापार अथवा उद्योग का आरंभ करना अति शुभ फलदायक होता है। सही मायने में अक्षय तृतीया अपने नाम के अनुरूप शुभ फल प्रदान करती है। अक्षय तृतीया पर चंद्र सूर्य अपनी उच्च राशि में रहते हैं। अक्षय तृतीया का त्योहार आखा तीज के नाम से भी जाना जाता है। यह त्योहार हिंदुओं और जैनियों का एक शुभ त्योहार है। यह त्योहार वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष के तीसरे दिन पड़ता है। इस त्योहार को भारत व नेपाल में हिंदुओं द्वारा एक शुभ समय के रूप में माना जाता है। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार जो भी कार्य इस दिन किए जाते हैं उनका फल अक्षय रहता है, इसलिए इस दिन को अक्षय तृतीया कहा जाता है। जिसका कभी क्षय नहीं होता वह अक्षय तृतीया। वैशाख के दौरान आने वाली शुक्ल पक्ष में तृतीया जो होती है वह शुभ मानी जाती है। इस दिन कोई भी शुभ कार्य किए जा सकते हैं, जैसे कि विवाह, गृह प्रवेश, वस्त्र, आभूषण, घर, जमीन, वाहन खरीदना। ऐसा माना जाता है कि इस दिन पितरों के लिए किया गया पिंडदान अथवा किसी भी प्रकार के दान से अक्षय फल प्राप्त होता है। इस दिन गंगा स्नान करने से सभी पापों से छुटकारा मिलता है। इसी दिन महाभारत का युद्ध समाप्त हुआ था और द्वापर युग का समापन भी इसी दिन हुआ था। हिंदू धर्म में गंगा स्नान का विशेष महत्व होता है। अक्षय तृतीया के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर गंगा स्नान करने के बाद भगवान विष्णु और लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए और जौ या गेहूं का सत्तू, ककड़ी और चने की दाल अर्पित करनी चाहिए। ब्राह्मणों को भोजन देना चाहिए, उनको दान आदि देना चाहिए। आइए जानते हैं अक्षय तृतीया इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। ब्रह्मा जी के पुत्र अक्षय कुमार का अवतरण इसी दिन हुआ था। महाभारत का युद्ध भी इसी दिन समाप्त हुआ और द्वापर युग भी इसी दिन समाप्त हुआ। माता अन्नपूर्णा का प्रकट दिन भी यही है। चिरंजीवी महर्षि परशुराम का जन्म भी इसी दिन ही हुआ था, इसीलिए इस दिन को परशुराम जन्मोत्सव भी कहा जाता है। इस दिन कुबेर को खजाना मिला था। माता गंगा का धरती पर अवतरण हुआ था। भगवान सूर्य ने पांडवों को अक्षय पात्र दिया था, वह यही दिन था। वेद व्यास जी ने महाकाव्य महाभारत की रचना गणेश जी के साथ इसी दिन से शुरू की थी। प्रथम तीर्थकर आदिनाथ ऋषभ देव जी भगवान के एक महीने का कठिन उपवास का पारण गन्ने के रस से किया था। प्रसिद्ध तीर्थस्थल श्री बद्रीनारायण धाम के कपाट भी इसी दिन खोले जाते हैं। वृंदावन के बांके बिहारी मंदिर में श्री कृष्ण चरण के दर्शन भी वर्ष में एक बार, मतलब इसी दिन होते हैं। भगवान जगन्नाथ के सभी रथों को बनाना भी इसी दिन से प्रारंभ होता है।
आदि शंकराचार्य ने कनकधारा स्तोत्र की रचना भी की थी। अक्षय का मतलब है कभी क्षय न होना। अक्षय तृतीया अपने आप में स्वयं सिद्ध मुहूर्त है। कोई भी शुभ कार्य या प्रारंभ इस दिन से किया जा सकता है। उत्तराखंड के चार धाम यात्रा शुरू होते हैं। मान्यता है कि यह दिन सभी के जीवन में अच्छे भाग्य और सफलता को लाता है। इसलिए लोग जमीन जायदाद संबंधी कार्य, शेयर मार्केट में निवेश, रियल एस्टेट के सौदे या कोई नया बिजनेस शुरू करते हैं। कोई भी काम इस दिन करने की चाह रखते हैं। अक्षय तृतीया के विषय में मान्यता है कि इस दिन जो भी काम किया जाता है उसमें बरकत होती है, यानी इस दिन जो भी अच्छा काम करेंगे उसका फल कभी समाप्त नहीं होगा। अगर कोई बुरा काम भी करोगे तो उस काम का परिणाम भी कई जन्मों तक भुगतना पड़ेगा। वैशाख के समान कोई मास नहीं है, सतयुग के समान कोई युग नहीं है, वेद के समान कोई शास्त्र नहीं है और गंगा जी के समान कोई तीर्थ नहीं है। उसी तरह अक्षय तृतीया के समान कोई तिथि नहीं है। वैशाख मास की विशिष्टता इसमें आने वाली अक्षय तृतीया के कारण और भी बढ़ जाती है। इस पर्व का उल्लेख विष्णु धर्म सूत्र, मत्स्य पुराण, नारदीय पुराण तथा भविष्य पुराण में मिलता है। यह समय अपनी योग्यता को निखारने और अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए उत्तम है। यह मुहूर्त अपने कर्मों को सही दिशा में प्रोत्साहित करने के लिए श्रेष्ठ माना गया है। शायद यही मुख्य कारण है कि इस काल को दान इत्यादि के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। कृत युगादि तिथि भी कहते हैं। यदि इसी दिन रविवार हो तो वह सर्वाधिक शुभ और पुण्यदायी होने के साथ साथ अक्षय प्रभाव रखने वाली भी हो जाती है। मत्स्य पुराण के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन अक्षत पुष्प, दीप आदि द्वारा भगवान विष्णु की आराधना करने से उनकी विशेष कृपा प्राप्त होती है और संतान भी अक्षय बनी रहती है। दीन दुखियों की सेवा करना, वस्त्रादि का दान करना और शुभ कर्म की ओर अग्रसर रहते हुए मन, वचन और अपने कर्म से अपने मनुष्य धर्म का पालन करना ही अक्षय तृतीया पर्व की सार्थकता है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान कर सामर्थ्य अनुसार जल, अनाज, गन्ना, दही, सत्तू, फल, सुराही, हाथ से बने पंखे, वस्त्रादि का दान करना चाहिए। इसका विशेष फल मिलता है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।